दोस्तों इस भाग दाड़ भरी जिन्दगी में लोगों के पास करने को खूब सारा काम है सड़कों पे भीड़ है और ट्रैफिक जांज की कोई कभी नहीं है ऐसे में हम हमेशा सूचते हैं कि काश हम एक ही समय पर किसी दूसरी जगए भी मौजूद रह पाएं मतलब की काम भी हो और आराम भी किसी को देखते हुए कुछ लोगों के दमाग में खयाल आता है इन्सानी क्लोनिंग का हमने गाय भेड यहां तक की बंदरों के भी क्लोन बना लिये हैं पर क्या होगा अगर हम खुद को भी क्लोन कर पाएं क्या उस क्लोन में भी भावनाएं होंगी? क्या उनमें जान होगी? और क्या हम उनमें अनुवानशिक बदलाव करके उन्हें हमसे बेहतर बना सकते हैं? बसे बता दें क्लोन करने का मतलब है किसी भी जीव की हूब हूब अनुवानशिक कारवन कॉपी बनाना. यू तो वैग् में वैग्यानिकों ने एक वियस्क भेड की देहिक कोशिकाएं ली उसे ऐसे अंडे में डाला जिससे सारी अनुवानशिक जानकरी हटा दी गई और फिर तयार हुआ इंसानों द्वारा क्लोन किया गया पहला जानवर उस भेड का नाम डॉली रखा गया तब से हमने कुत्त बिल्ली घोडे और बंदरों तक को सफलता पूरूर क्लोन किया है मतलब कि शायद वैग्यानिकों ने क्लोनिंग की ये गुत्थी सुलजा दी है तो क्या होगा अगर अब हम मनुष्य का क्लोन बनाना शुरू करते हैं असल में वैग्यानिकों के अनुसार कुछ प्रजातिय को क्लोन करना बेहद मुश्किल है जैसे कि कुछों को क्लोन करना विल्ली को क्लोन करने से थोड़ा मुश्किल है और चूहों को क्लोन करना कुछों के क्लोनिंग से भी ज्यादा मुश्किल है मनुश्य का क्लोनिंग भी सबसे मुश्किल कामों में से एक है खैर मुश्किल है पर नमुम्किन नहीं, क्या होगा अगर आप ऐसे पहले इंसान बन जाएं जिसका क्लोन तयार हो जाएं, तो सवाल उठता है कि क्या वो बिल्कुल आपकी कार्बन कॉपी होगा, जी नहीं, बता दें कि आपका ये क्लोन ना कि सिर्फ अलग व्यक्तितों का होगा, बलकि दिख काल पे तिल है, तो कोई दूसरे से लंबा है, आपको भेड के क्लोन में भले ही समानताएं दिखें, पर लैब से आए हुए आपके अपने क्लोन को बारी किसे जांचने पर आपको लगेगा कि वो आप जैसा बिल्कुल भी नहीं, ऐसा इसलिए क्योंकि आपका व्यक्तितों बैवार और यहां तक की दिखावट भी, आप जिस वातावरण में रहते हैं उस पर निर्भर करती है, आप अपने डियने की कॉपी बना सकते हैं, परंतो आपके अनुभाव और यादों की कॉपी बनाना मुश्किल है, इसके अलावा आपका ये क्लोन आप जितना व्यस्क भी नहीं होगा, बलकि आपको उस क्लोन बच्चे की आपकी आयू तक आने के लिए काफी परवरिश करनी होगी, साथी क्लोन ज्यादतर बहुत ही अस्वस्त रूप में पैदा होता है, उनके अंग जैसे की हार्ट, लीवर, ब्रेन, दूश्पूर्ण होते हैं, उनकी रोग बहुत बीमार रहेगा और जल्दी ही मर जाएगा, वैसे जान लिजे के मनुष्ह का कलोन बनाना दुनिया में हर जगर गयर कानूनी है, हमेशा से कोई न कोई रिग्ञानिक मनुष्य का कलोन बना लेने का दावा करता आया है, पर कोई सबूत न दे पाने के कारण अभी तक मनश्य की क्लोनिंग महज विज्ञान की एक कल्पना मात्र बनी हुई है तो जनाब अगर आप किसी बाहरी देश में कहीं घूमने जाएं और आपको कोई आप जैसा ही देखने वाला इंसान मिले तो ये मत सूच लेना कि किसी ने चुपके से आपको कलोन तयार कर दिया है अरे भाई उसकी सिर्फ शकल आप से मिलती है